नमस्कार, VKBNews की खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अमिताभ बच्चन का परिवार एक बार फिर परेशानी में है। टैक्स की हेराफेरी को लेकर पनामा पेपर्स मामले में ऐश्वर्या राय-बच्चन को प्रवर्तन निदेशालय की तरफ से नोटिस मिला है। उन्हें आज ED के सामने पेश होना है। तो महाराष्ट्र के मंत्री और वरिष्ठ शिवसेना नेता गुलाबराव पाटिल ने अपने विधानसभा क्षेत्र जलगांव जिले की सड़कों की तुलना अभिनेत्री हेमा मालिनी के गाल से करने की टिप्पणी पर मचे बवाल के बाद माफी मांग ली है। उधर बॉम्बे हाईकोर्ट ने मंत्री छगन भुजबल की उस याचिका को खारिज कर दिया है जिसमें उन्होंने आयकर विभाग के टैक्स के मूल्यांकन की प्रक्रिया को चुनौती दी थी। इसी बीच भोजपुरी फिल्मों की एक 22 वर्षीय अभिनेत्री ने यूट्यूबर के खिलाफ शादी का झांसा देकर कई बार दुष्कर्म के आरोप लगाए हैं। इसके अलावा कर्नाटक के बेंगलुरु में छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा से छेड़छाड़ की घटना को लेकर शिवसेना और राकांपा आक्रामक हो गई है। शिवसेना ने कहा कि वह शिवाजी महाराज का अपमान किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं करेगी। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
टैक्स की हेराफेरी को लेकर पनामा पेपर्स मामले में ऐश्वर्या राय-बच्चन को प्रवर्तन निदेशालय की तरफ से नोटिस मिला है। रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्हें आज सोमवार को दिल्ली में प्रवर्तन निदेशालय के सामने पेश होना है। बताया जा रहा है कि ऐश्वर्या से जो सवाल पूछे जाने हैं, जिसकी लिस्ट पहले से तैयार हो चुकी है। बता दें कि भारत के कई सेलिब्रिटीज के नाम इस लिस्ट में शामिल है। जाहिर है कि ऐश्वर्या को नोटिस मिलने के बाद बच्चन परिवार की टेंशन बढ़ सकती है। इस मामले में अभिषेक बच्चन से पहले ही पूछताछ की जा चुकी है। पनामा पेपर्स मामले में अमिताभ बच्चन का भी नाम शामिल है और इसी के साथ कई बड़े लोगों का नाम सामने आ चुका है। विभाग ने मामले में और जानकारी जुटाने के लिए एक आला अधिकारी को ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स में भी भेजा था। अमिताभ बच्चन पर आरोप है कि उन्होंने विदेशों में चार सेल कंपनियां बनाई थी। ये सभी शिपिंग कंपनियां थी। अभिषेक बच्चन को एक कंपनी का डायरेक्टर बनाया गया था। ऐश्वर्या एक कंपनी की शेयर होल्डर भी थी और इस कंपनी को साल 2008 में बंद कर दिया गया। आरोप है कि टैक्स से बचने के लिए इन कंपनियों को बनाया गया था। याद रहे, साल 2016 में पनामा पेपर लीक हुआ। इसमें उन बड़ी हस्तियों के कारोबार का जिक्र है जिन्होंने कथित रूप से कर चोरी करने के लिए छोटी कंपनियां बनाई। भारत से संबंधित लोगों के कुल बीस हजार अठहत्तर करोड़ की अघोषित संपत्ति का पता चला है। महाराष्ट्र के मंत्री और वरिष्ठ शिवसेना नेता गुलाबराव पाटिल के अपने विधानसभा क्षेत्र जलगांव जिले की सड़कों की तुलना अभिनेत्री हेमा मालिनी के गाल से करने की टिप्पणी पर विवाद खड़ा हो गया है। हालांकि राज्य के महिला आयोग के कड़ा रुख अपनाए जाने के बाद मंत्री ने अपने बयान पर माफी मांगी है। पाटिल की कथित टिप्पणी का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। मंत्री ने कथित टिप्पणी हाल ही में जिले के बोदवाड़ नगर पंचायत चुनाव के दौरान एक चुनावी बैठक को संबोधित करने के दौरान की थी।
कई वर्षों तक जलगांव सीट से विधायक रहे भाजपा के पूर्व नेता एकनाथ खड़से पर परोक्ष रूप से निशाना साधते हुए राज्य के जलापूर्ति मंत्री पाटिल ने कहा था कि उन्हें मेरे विधानसभा क्षेत्र में आकर सड़कों को देखना चाहिए। अगर ये हेमा मालिनी के गाल जैसी नहीं है तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। अपने भाषण के दौरान पाटिल ने अपने विरोधियों को उनके विधानसभा क्षेत्र का दौरा कर वहां की अच्छी गुणवत्ता वाली सड़कें देखने को कहा। राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष रूपाली चाकणकर ने मंत्री पाटिल की टिप्पणी का संज्ञान लिया और अपनी टिप्पणी पर माफी नहीं मांगने पर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की चेतावनी दी। आयोग की चेतावनी के कुछ घंटों बाद पाटिल ने अपने बयान के लिए माफी मांगी। बॉम्बे हाईकोर्ट ने राज्य के अन्न व नागरिक आपूर्ति मंत्री छगन भुजबल की उस याचिका को खारिज कर दिया है जिसमें उन्होंने आयकर विभाग के टैक्स के मूल्यांकन की प्रक्रिया को चुनौती दी थी। साल 2019 में आयकर विभाग ने भुजबल को नोटिस जारी कर कहा था कि उनका वित्त वर्ष 2012-13 में 3 करोड़ रुपए का मूल्यांकन छूट गया था। भुजबल ने इस नोटिस को चुनौती दी थी। अदालत ने आयकर विभाग के वकील के उस दावे को स्वीकार कर लिया जिसमें उन्होंने कहा कि मूल्यांकन प्रक्रिया में शामिल होने के बाद भुजबल इसे अदालत में चुनौती नहीं दे सकते। न्यायमूर्ति के आर श्रीराम ने कहा कि इस बात की जांच की जानी चाहिए कि क्या ये भरोसा करने लायक है कि आय का मूल्यांकन छूट गया था। क्या अधिकारी के पास इसके वास्तविक चीजें हैं? अदालत के अनुसार एक बार वास्तविक स्थिति सामने आने व पुनर्मूल्यांकन शुरू होने के बाद अदालत के लिए मामले की जांच रोकने के आदेश देना ठीक नहीं होगा। अदालत ने भुजबल के वकील के गोपाल के उस दावे का समर्थन किया जिसमें उन्होंने कहा कि आयकर आयुक्त की जिम्मेदारी है कि वे तथ्यों के आधार पर फैसला करें और लापरवाही से कोई फैसला न ले। आयकर विभाग ने सितंबर 2019 में दावा किया था कि भुजबल ने अपनी आय करीब 4 लाख बताई थी, लेकिन उन्हें इस बात की पुख्ता जानकारी मिली थी कि फर्जी कागजात के आधार पर आय छिपाई गई। भुजबल पर के एस चमनकर इंटरप्राइजेस को फायदा पहुंचाने का भी आरोप है। भोजपुरी फिल्मों की एक 22 वर्षीय अभिनेत्री ने यूट्यूबर के खिलाफ शादी का झांसा देकर दुष्कर्म के आरोप में एफआईआर दर्ज कराई है। ओशीवारा पुलिस स्टेशन में दर्ज की गई शिकायत में अभिनेत्री ने बताया है कि वह मोहम्मद शादान फारूकी नाम के आरोपी से एक पार्टी के दौरान मिली थी। उस समय फारूकी टिकटॉक पर काफी लोकप्रिय था और वह भी उसे जानती थी। मुलाकात के बाद दोनों में नजदीकी बढ़ी और फारूकी ने उससे शादी का वादा किया। अभिनेत्री ने बताया कि फारूकी उसके चंडीगढ़ स्थित घर भी गया और उनके सामने भी उसने शादी की बात कही। इसके बाद दोनों मुंबई में एक ही घर में रहने लगे। अभिनेत्री के मुताबिक इस दौरान फारूकी ने उससे कई बार जबरन शारीरिक संबंध बनाए, लेकिन इसी साल सितंबर महीने में फारूकी ने उससे ये कहते हुए शादी करने से इनकार कर दिया कि वह मुस्लिम है और शिकायतकर्ता मुस्लिम नहीं, इसलिए ये शादी नहीं हो सकती। अभिनेत्री ने पुलिस को बताया कि फारूकी ने उसे गर्भपात करने के लिए भी मजबूर किया। इस दौरान ज्यादा रक्तस्राव हुआ तो उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन उसे फारूकी से शादी की उम्मीद थी, इसलिए मामले की शिकायत पुलिस से नहीं कर पाई। पुलिस ने मामले की गंभीरता मानते हुए फारूकी के खिलाफ दुष्कर्म और दूसरे आरोपों में एफआईआर दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर दी है।
कर्नाटक के बेंगलुरु में छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा से छेड़छाड़ की घटना को लेकर शिवसेना और राकांपा आक्रामक हो गई है। शिवसेना सांसद अरविंद सावंत ने कहा कि भाजपा के आशीर्वाद से शिवाजी महाराज का अपमान हो रहा है। इस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुप क्यों है? जबकि उत्तर प्रदेश के वाराणसी में काशी विश्वनाथ धाम गलियारे के लोकार्पण के मौके पर मोदी ने शिवाजी महाराज का उल्लेख किया था। क्या यह सौतेलापन नहीं? मराठी अस्मिता के साथ खिलवाड़ नहीं? लेकिन हम खामोश नहीं रहेंगे। सावंत ने कहा कि भाजपा को थोड़ी शर्म बची होगी तो वह कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई का इस्तीफा लेकर उन्हें घर भेज देगी। इधर पुणे में राकांपा ने विरोध प्रदर्शन किया। राकांपा कार्यकर्ताओं ने पुणे के दौरे पर पहुंचे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के खिलाफ चले जाओ के नारे लगाए। राकांपा के पुणे शहर अध्यक्ष प्रशांत जगताप ने कहा कि भाजपा का शिवाजी महाराज के प्रति दिखावटी प्रेम उजागर हो गया है। यदि विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस की शिवाजी महाराज के प्रति सच्ची श्रद्धा होगी तो वह कर्नाटक के मुख्यमंत्री बोम्मई की निंदा करेंगे। इसके पहले दोनों दलों की ओर से मुंबई, पुणे, ठाणे समेत कई जिलों में कर्नाटक सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया। इस दौरान केंद्र सरकार और पीएम मोदी के खिलाफ नारे लगाए गए।
तमाम कार्रवाई के बाद भी नशे के सौदागरों की चैन नहीं टूट पाई है। इसका सबूत है गुजरात में आतंकवाद रोधी दस्ते और भारतीय तटरक्षक के संयुक्त अभियान के दौरान रविवार को पकड़ी गई 400 करोड़ रुपए की 77 किलोग्राम हीरोइन की बड़ी खेप। तो दूसरी तरफ कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की दहशत और बढ़ती ही जा रही है। भारतीय शेयर बाजार पर भी सप्ताह के पहले दिन ही ओमिक्रॉन ग्लोबल संकेत और ओमिक्रॉन का सीधा-सीधा असर दिखा। सोमवार को भारतीय शेयर बाजार बड़ी गिरावट के साथ शुरू हुआ। इसी बीच चिंता की बात यह है कि ज्यादातर वैक्सीन ओमिक्रॉन के खिलाफ कारगर नहीं है। इसमें कोविशील्ड भी शामिल है, जिसका टीका बड़े पैमाने पर भारतीयों को लगाया गया है। उधर पहाड़ी इलाकों में भी बर्फबारी के चलते उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में शीतलहर का कहर जारी है। बर्फीली हवाओं के चलते बाद मौसम विभाग ने आने वाले तीन दिनों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा मतदाता सूची में गड़बड़ी का मुद्दा अक्सर उठता रहा है। इसे दूर करने के लिए मतदाता सूची को आधार कार्ड से लिंक करने वाला बिल केंद्र सरकार की ओर से सोमवार को लोकसभा में पेश किया जा सकता है।
गुजरात आतंकवाद रोधी दस्ते और भारतीय तटरक्षक के संयुक्त अभियान के दौरान रविवार रात को मादक पदार्थ की जब्ती की गई। गुजरात के रक्षा जनसंपर्क अधिकारी ने ट्वीट किया कि राज्य एटीएस के साथ चलाए गए संयुक्त अभियान में तटरक्षक ने मछली पकड़ने वाली पाकिस्तानी नौका अल हुसैनी को भारतीय जल क्षेत्र में पकड़ा और नौका में सवार चालक दल के छह सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया।
ट्वीट में कहा गया कि उन्होंने करीब 400 करोड़ रुपए की 77 किलोग्राम हीरोइन जब्त की। अभी तक यह जानकारी नहीं मिल पाई है कि यह खेप किसकी थी और किसके लिए भेजी जा रही थी। हाल ही में क्रूज रेव पार्टी के दौरान देखते हुए अंदेशा जताया जा रहा है कि तमाम कार्रवाइयों के बाद भी नशे के सौदागरों की चैन नहीं टूटी है। बहरहाल नौका को आगे की जांच के लिए गुजरात के कच्छ जिले में जाखू तट पर लाया गया। इस साल अप्रैल में भी तटरक्षक बल और एटीएस ने इसी तरह का ऑपरेशन किया था। भारतीय जल क्षेत्र से आठ पाकिस्तानी नागरिकों और लगभग 150 करोड़ रुपए की 300 किलोग्राम हीरोइन ले जा रही एक नाव को पकड़ा था। पिछले महीने एटीएस ने गुजरात के मोरबी जिले में एक निर्माणाधीन घर से लगभग 600 करोड़ रुपए की हीरोइन ड्रग की खेप जब्त की थी। इस साल सितंबर में भारत में हीरोइन की सबसे बड़ी खेप जब्त की गई। राजस्व खुफिया निदेशालय ने दो कंटेनरों से लगभग 3000 किलोग्राम दवा जब्त की थी, जिसकी कीमत वैश्विक बाजार में 21,000 करोड़ रुपए मूल्य की है। भारतीय शेयर बाजार पर सप्ताह के पहले दिन ही कमजोर ग्लोबल संकेत और ओमिक्रॉन का सीधा सीधा असर दिखा। सोमवार को भारतीय शेयर बाजार बड़ी गिरावट के साथ शुरू हुआ। सेंसेक्स छह सौ चौसठ दशमलव सात आठ अंक यानी एक दशमलव एक सात फीसदी की गिरावट के साथ छप्पन हजार तीन सौ छियालीस दशमलव नौ छह के स्तर पर खुला, जबकि निफ्टी एक सौ अट्ठानवे दशमलव आठ शून्य अंक यानी एक दशमलव एक दो फीसदी टूटकर सोलह हजार सात सौ पचानवे दशमलव सात शून्य के स्तर पर पहुंच गया। थोड़ी देर बाद सेंसेक्स 848 अंक टूटकर छप्पन हजार एक सौ तिरसठ दशमलव छह आठ पर पहुंच गया। वहीं निफ्टी 16,824 के स्तर पर कारोबार कर रहा था। सुबह 10 बजे के करीब सेंसेक्स एक हजार पैंतीस दशमलव आठ छह अंक यानी एक दशमलव आठ दो फीसदी गिरकर पचपन हजार नौ सौ पचहत्तर दशमलव आठ आठ अंक पर कारोबार पर पहुंच गया, जबकि एनएसई निफ्टी 323 अंक यानी एक दशमलव नौ शून्य फीसदी गिरकर सोलह हजार छह सौ बासठ दशमलव दो शून्य अंक पर कारोबार कर रहा। मार्केट एक्सपर्टों की माने तो ग्लोबल संकेतों और कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के कारण बाजार पर दबाव बना रहेगा। बीएसई 30 में से 29 शेयर गिरावट के साथ ही खुले। वहीं निफ्टी के 50 में से 47 शेयरों में बिकवाली हावी है। बैंक निफ्टी के सभी 12 शेयरों में बिकवाली देखने को मिली है। प्री ओपन सेशन में बीएसई सेंसेक्स 500 अंक से अधिक टूटकर छप्पन हजार पाँच सौ के स्तर पर पहुंच गया। जैसे ही बाजार खुला, सेंसेक्स 675 अंक से अधिक यानी एक दशमलव एक शून्य फीसदी टूटकर छप्पन हजार तीन सौ पैंतीस अंक के पास आ गया। वहीं एनएसई निफ्टी दो सौ अठारह दशमलव एक शून्य अंक यानी एक दशमलव दो आठ फीसदी गिरकर सोलह हजार सात सौ पैंसठ अंक पर पहुंच गया। कुछ ही मिनटों के कारोबार में यह गिरावट और तेज हो गई। पिछले सप्ताह भी बाजार में बड़ी गिरावट दर्ज की गई थी।
पूरी दुनिया से कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर डरावने आंकड़े सामने आ रहे हैं। चिंता की बात यह है कि शुरुआती रिसर्च से इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि ज्यादातर वैक्सीन भी इसके खिलाफ कारगर नहीं है। बस राहत की बात यह है कि वैक्सीन लेने वाले लोग ओमिक्रॉन से संक्रमित होने के बाद ज्यादा गंभीर रूप से बीमार नहीं हो रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ ऐसे लोग ओमिक्रॉन के संक्रमण से बच रहे हैं जिन्होंने बूस्टर डोज के साथ फाइजर और मॉडर्ना की वैक्सीन ली है, लेकिन ये दोनों वैक्सीन अमेरिका के अलावा कुछ ही देशों में उपलब्ध है। अध्ययन में पाया गया है कि ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन लेने के छह महीने बाद ओमिक्रॉन के संक्रमण से सुरक्षा नहीं मिलती है। भारत में 90 प्रतिशत वैक्सीन लेने वाले लोगों को कोविशील्ड ब्रांड नाम के तहत यही टीके लगे हैं। इसका व्यापक रूप से इस्तेमाल अफ्रीका में भी किया गया है, जहां ग्लोबल कोविड वैक्सीन कार्यक्रम कोवैक्सीन ने चौवालीस देशों को इसकी सड़सठ मिलियन खुराक बांटी है। अब तक के अधिकांश सबूत लैब प्रयोगों पर आधारित है, जो शरीर की इम्यूनिटी को पूरी तरह कवर नहीं करते हैं। फाइजर और मॉडर्ना की वैक्सीन नई एमआरएनए तकनीक पर आधारित है। इन दोनों वैक्सीन ने अब तक लोगों को कोरोना के हर नए वेरिएंट से सुरक्षा दी है। अमेरिका और यूरोप के कुछ देशों में इसका इस्तेमाल हुआ है। पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी के चलते उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में शीतलहर का कहर जारी है। बर्फीली हवाओं के चलने के बाद मौसम विभाग ने आने वाले तीन दिनों के लिए येलो अलर्ट जारी कर दिया है। आने वाले दिनों में धीरे-धीरे ठंड बढ़ने वाली है। मौसम विभाग के अनुसार तीन दिनों के दौरान पश्चिमी उत्तर प्रदेश में दिन और रात दोनों में तापमान सामान्य से पाँच डिग्री सेल्सियस तक कम रहेगा। राजधानी लखनऊ का न्यूनतम तापमान छह दशमलव सात डिग्री सेल्सियस तो वही अधिकतम तापमान उन्नीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस पर दर्ज हुआ है। पश्चिमी विक्षोभ का असर उत्तर प्रदेश में ही नहीं है, देश के पूर्वी राज्यों में बारिश की भी संभावना है। फिलहाल श्रीनगर और कश्मीर के कई हिस्सों में बर्फबारी हो रही है। तापमान भी शून्य से कई डिग्री नीचे दर्ज किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो दिनों तक हिमालय की ओर से आने वाली सर्द हवाओं के कारण पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान के पूर्वी और पश्चिमी भाग में शीतलहर की संभावना बनी हुई है। दिल्ली में संभवतः 21 दिसंबर को शीतलहर रिकॉर्ड की जा सकती है। वहीं पश्चिम बंगाल की खाड़ी में बन रहे निम्न दाब क्षेत्र की वजह से निकोबार आइलैंड इलाके में बारिश के भी आसार है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि हवाओं की रफ्तार 14 किलोमीटर प्रति घंटा तक रहने के कारण दिन में भी धूप का असर बेअसर साबित हो सकता है। शाम होते ही गलन वाली सर्दी का एहसास होगा। मतदाता सूची में गड़बड़ी का मुद्दा अक्सर उठता रहा है। इसे दूर करने के लिए मतदाता सूची को आधार कार्ड से लिंक करने वाला बिल केंद्र सरकार की ओर से सोमवार को लोकसभा में पेश किया जा सकता है। निर्वाचन कानून संशोधन विधेयक 2021 को कानून मंत्री किरेन रिजिजू संसद में पेश करेंगे। इस बिल के जरिए सरकार जनप्रतिनिधित्व कानून 1950 में संशोधन करना चाहती है। इस नए कानून के तहत मतदाता सूची तैयार करने वाले अधिकारियों को यह अधिकार मिलेगा कि वे वोटर लिस्ट में नाम शामिल कराने वाले लोगों से आधार कार्ड भी मांग सके। माना जा रहा है कि इससे मतदाताओं की पहचान सत्यापित हो सकेगी और फर्जीवाड़ा रोका जा सकेगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बिल में सरकार ने पत्नी शब्द को जीवन साथी से रिप्लेस करने का फैसला किया है।
सरकार का मानना है कि यह जेंडर न्यूट्रल टर्म होगी। हालांकि बिल में यह प्रावधान किया गया है कि आधार नंबर देना अनिवार्य नहीं होगा। यदि कोई व्यक्ति आधार नंबर अपने आवेदन के साथ नहीं देता है तो उसकी एप्लीकेशन खारिज नहीं की जाएगी। इसके अलावा मौजूदा नामों को भी लिस्ट से डिलीट नहीं किया जाएगा। आधार कार्ड का नंबर देना पूरी तरह से वैकल्पिक होगा। इस बिल के अलावा केंद्र सरकार इसी सत्र में लड़कियों की शादी की उम्र 21 साल करने के प्रस्ताव वाला विधेयक पेश करने वाली है। कांग्रेस पार्टी ने इस बिल का विरोध करने का फैसला लिया है। इसके अलावा समाजवादी पार्टी के कई नेताओं ने इस बिल को लेकर विवादित बयान सामने आए हैं।
अमेरिकी वैज्ञानिकों ने ओमिक्रॉन को लेकर गंभीर चिंता जताई है, तो कई दवा कंपनियों ने यह कहकर हाथ खड़े कर दिए हैं कि कोरोना के इस नए वेरिएंट पर उनकी दवाएं कारगर साबित नहीं हो रही है। उधर अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा धरती से 400 किलोमीटर ऊपर अंतरिक्ष में संक्रमण फैलाने वाले रोगाणुओं, विषाणुओं और बैक्टीरिया की जांच कर रही है ताकि भविष्य में अंतरिक्ष यात्रियों का संबंधित संक्रमण से जुड़ा उपचार हो सके। इस बीच पाकिस्तानी और इतालवी पुरातत्वविदों के एक संयुक्त दल ने बौद्धकाल के 2300 साल पुराने एक मंदिर की खोज उत्तर पश्चिमी पाकिस्तान में की है। कुछ अन्य बेशकीमती कलाकृतियां भी खुदाई में मिली है। तो चीन समर्थक उम्मीदवारों ने हांगकांग के विधान परिषद लेको चुनाव में भारी जीत का दावा किया है। इस चुनाव में अब तक का सबसे कम मतदान हुआ है। अब बात भारत पाक सीमा की। पाकिस्तान की ओर से ठंड बढ़ते ही धुंध का फायदा उठाने की कोशिशें की जाती है। ऐसे एक प्रयास में बीएसएफ के जवानों ने एक ड्रोन पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर उसे वापस पाकिस्तान खदेड़ दिया। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
अमेरिकी विशेषज्ञों ने चेतावनी देते हुए कहा कि डेल्टा वेरिएंट ने अमेरिका में तबाही मचाई थी, लेकिन ओमिक्रॉन भी इसी रास्ते पर है। यह वेरिएंट भी कई बड़े देशों के लिए खतरा बनता जा रहा है। विशेषज्ञों ने कहा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट इसलिए भी चिंताजनक है क्योंकि इससे संक्रमण फैलने की रफ्तार अन्य वेरिएंट से कई गुना ज्यादा है। यही एकमात्र कारण है जो इसे ज्यादा खतरनाक बनाता है। चूंकि अमेरिकी नागरिक अभी भी पुराने हालात में संभल नहीं पाए हैं, तो अगर ओमिक्रॉन तेजी से फैलने लगा तो तबाही मचा सकता है। हालांकि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन के शीर्ष चिकित्सा सलाहकार ने कहा कि ओमिक्रॉन की गंभीरता पर बहुत अधिक डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन सावधान रहने की जरूरत जरूर है। उन्होंने दक्षिण अफ्रीका का हवाला देते हुए कहा कि फिलहाल यहां अस्पताल में भर्ती होने का अनुपात डेल्टा की तुलना में कम है। यह व्यापक पिछले संक्रमणों से अंतर्निहित प्रतिरक्षा के कारण हो सकता है। इस बीच खबर है कि कोरोना के खिलाफ कोई भी दवा पूरी तरह से कारगर नहीं है। कई दूसरी बीमारी में इस्तेमाल होने वाली दवा ही कोरोना के मरीजों को दी जाती है, लेकिन अब ओमिक्रॉन के आने के बाद कई दवा कंपनियों ने हाथ खड़े कर दिए हैं। एक अमेरिकी अखबार के मुताबिक पिछले एक साल से इस्तेमाल हो रहे रेजेनॉन और इली लिली के एंटीबॉडी ड्रग्स का असर ओमिक्रॉन के खिलाफ नहीं दिख रहा है। शुरुआती रिसर्च में पता चला है कि ओमिक्रॉन से संक्रमित मरीज इससे ठीक नहीं हो रहे हैं।
अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा धरती से 400 किलोमीटर ऊपर अंतरिक्ष में संक्रमण फैलाने वाले रोगाणुओं, विषाणुओं और बैक्टीरिया की जांच कर रही है। माइक्रोग्रेविटी में रोग प्रतिरोधक क्षमता को समझा जा रहा है ताकि भविष्य में अंतरिक्ष यात्रियों का संबंधित संक्रमण से जुड़ा उपचार हो सके। यह जांच अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन में चल रही है। पूरी दुनिया में यह जांच की जा रही है। सोमवार से शाम के वक्त यह स्टेशन लगभग तीन तीन मिनट के लिए भारत के शिमला से देखा जा सकेगा। यह एक चमकते तारे की तरह चलता है। इसे देखना विज्ञान के विद्यार्थियों और पर्यटकों के लिए कौतूहल का विषय होगा। इसमें अमेरिका, रूस, जर्मनी आदि देशों के 10 अंतरिक्ष वैज्ञानिक सवार है। अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा ने स्पेस स्टेशन को शिमला में देखे जा सकने की समय सारिणी जारी की है। नासा की ओर से जारी सूचना के अनुसार रोगाणु जांच में माइक्रोग्रेविटी स्पेस फ्लाइट स्थितियों के दौरान बढ़े हुए माइक्रोबियल विषाणु और प्रतिरक्षा सेल फंक्शन में कमी के बीच संबंधों को समझा जा रहा है। इसके लिए 10 स्पेस यात्रियों के लार और रक्त के नमूनों पर जांच हो रही है। शोध से मिली सफलताओं के आधार पर एक विस्तृत रिपोर्ट तैयार की जाएगी, जिसका विश्लेषण कई बारीकियों को समझने में मददगार साबित होगा। संक्रमण और संक्रामक रोगों के फैलाव को रोकने में इसके नतीजे सकारात्मक साबित हो सकते हैं। पाकिस्तानी और इतालवी पुरातत्वविदों के एक संयुक्त दल ने बौद्धकाल के 2300 साल पुराने एक मंदिर की खोज उत्तर पश्चिमी पाकिस्तान में की है। कुछ अन्य बेशकीमती कलाकृतियां भी खुदाई में मिली है। यह मंदिर खैबर पख्तूनख्वा प्रांत के स्वात जिले में बारीकोट तहसील के बौद्धकाल के बाजीरा शहर में मिला है। इस मंदिर को पाकिस्तान में बौद्धकाल का सबसे प्राचीन मंदिर बताया गया है। यह मंदिर पाकिस्तान के तक्षशिला में मिले मंदिरों से भी पुराना है। पुरातत्वविदों ने बौद्धकालीन 2700 से अधिक कलाकृतियां भी बरामद की है, जिनमें सिक्के, अंगूठियां, बर्तन और यूनान के राजा मिनांदर के काल की खरोष्टी भाषा में लिखी सामग्री भी शामिल है। इतालवी विशेषज्ञों ने भरोसा जताया कि स्वात जिले के ऐतिहासिक बाजीरा शहर में खुदाई के दौरान और भी पुरातात्विक स्थल मिल सकते हैं। हालांकि यह कोई पहला मौका नहीं है जब पाकिस्तान में इस तरह के प्राचीन मंदिरों के अवशेष मिले हैं। इससे पहले साल 2020 में पाकिस्तान के स्वात जिले में ही खुदाई के दौरान पुरातत्वविदों को विष्णु मंदिर के अवशेष मिले थे। इस मंदिर के अवशेषों से पता चला कि यहाँ कम से कम हजार साल पुराना हिंदू मंदिर था। इस मंदिर की खोज भी पाकिस्तान और इटली के पुरातत्वविदों के संयुक्त दल ने ही की थी। इस मंदिर का अवशेष बारीकोट घुंडई के पहाड़ियों के बीच खुदाई में मिला था। चीन समर्थित उम्मीदवारों ने हांगकांग के विधान परिषद लेगोको चुनाव में भारी जीत का दावा किया है। इस चुनाव में अब तक का सबसे कम मतदान हुआ है। चीन के हांगकांग चुनाव प्रणाली में व्यापक बदलाव लागू करने के बाद ये पहला लेगोको चुनाव है। इन बदलावों ने हांगकांग का राजनीतिक परिदृश्य ही बदल कर रख दिया है। दरअसल चीन ने राष्ट्रभक्त प्रस्ताव पारित किया है, जो चीन को प्रत्येक उम्मीदवार की जांच करने का हक देता है।
चीन के अधिकारियों का तर्क है कि स्थिरता के लिए इस बदलाव की जरूरत है, लेकिन आलोचकों का कहना है कि इससे हांगकांग के लोकतंत्र कमजोर किया गया है। यही कारण है कि आधिकारिक जानकारी के मुताबिक केवल 30.2 प्रतिशत मतदाताओं ने मतदान में भाग लिया। सबसे बड़ा बदलाव यह है कि चीन ने हांगकांग में सीधे तौर पर जनता द्वारा चुने जाने वाले प्रतिनिधियों की संख्या कम कर दी है। पहले 50 फीसदी सदस्यों का चुनाव सीधे मतदान से होता था और अब जनता सिर्फ 22 फीसदी सदस्य ही चुन सकेगी। अब सभी उम्मीदवारों को एक स्क्रीनिंग समिति से अनुमोदन लेना अनिवार्य कर दिया गया है। इससे चीन के आलोचकों की उम्मीदवारी खारिज करना आसान हो गया है। नए नियमों के चुनाव समिति को भी अधिक शक्तियां दी है। इस अलग समूह में भी चीन समर्थित लोग ही है। बता दें कि साल 2019 में हुए लोकतंत्र समर्थक प्रदर्शनों के बाद से ही चीन हांगकांग पर अपना नियंत्रण मजबूत कर रहा है। भारत पाकिस्तान सीमा से सटे कसोवाल बीओपी पर रविवार रात को बारह बजकर दो मिनट पर 10 बटालियन के जवानों ने पिलर नंबर 11 के पास ड्रोन एक्टिविटी नोटिस की। इसके बाद जवानों ने उस पर फायरिंग की। फायरिंग के कारण ड्रोन वापस पाकिस्तान की ओर चला गया। ड्रोन की भनक लगने पर ड्यूटी पर तैनात जवानों, जिनमें एक महिला कांस्टेबल भी शामिल थी, ने पांच राउंड फायर किए गए। इसके बाद ड्रोन वापस पाकिस्तान की तरफ चला गया। अधिकारियों ने बताया कि पुलिस के साथ मिलकर क्षेत्र में सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। दरअसल धुंध के मौसम को देखते हुए पाकिस्तान ने अपनी नापाक हरकतें बढ़ा दी है। धुंध का फायदा उठाते हुए पाक एजेंसियां सक्रिय हो जाती है और सीमा पर नशा व हथियार पहुंचाती है। दो दिन पूर्व भी सीमा पर दो ड्रोन देखे गए थे। एक ड्रोन को बीएसएफ के जवानों ने नीचे गिरा दिया था, जबकि दूसरा ड्रोन पाक सीमा में वापस जाने में सफल रहा। पाकिस्तान की हरकतों को देखते हुए सीमा पर अतिरिक्त चौकसी बरती जा रही है। इसी बीच भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर गुरुदासपुर सेक्टर के अधीन पड़ती 10 बटालियन की पीओपी पर तैनात सीमा सुरक्षा बल के जवानों ने पाकिस्तान से भारतीय क्षेत्र में प्रवेश कर रहे एक पाकिस्तानी युवक को काबू किया है। बीएसएफ की 10 बटालियन हेडक्वार्टर शिकार माछिया की बीओपी सहारन के करीब रविवार शाम साढ़े सात बजे एक पाकिस्तानी युवक भारतीय क्षेत्र में दाखिल हुआ, जिसे जवानों ने तुरंत पकड़ लिया। युवक की पहचान पाकिस्तान पंजाब के जिला मंडी बहावलुद्दीन के रहने वाले जुलक रैनन सिकंदर पुत्र जाफर इकबाल के रूप में हुई है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।